नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Bharat Adhikari और आप देख रहे हैं UK Wala Bhaie YouTube channel. Guys आज की इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा कि मैं आप एक अट्रैक्टिव एंड एचडी thumbnail कैसे बना सकते हो। सो गाइज इस वीडियो में यही बताऊंगा सिर्फ पाँच मिनट में, लेकिन उससे पहले आपको बताना चाहूंगा कि थंबनेल हमारी youtube video के लिए कितना जो है महत्वपूर्ण है। गाइज अगर आपने मेरी वीडियो में देख में क्लिक किया गाइज तो मेरा थंबनेल देख के आपने क्लिक किया है, किसी और की वीडियो पे आप क्लिक करोगे तो थंबनेल देख के ही करोगे गाइज, क्योंकि गाइज थंबनेल अगर अट्रैक्टिव होता है तो ही बंदा उस वीडियो पे क्लिक करता है। अगर आप भी एक अट्रैक्टिव एंड एचडी thumbnail बनाना सीख जाओगे सो गाइज इससे कि आपको बहुत ही ज़्यादा फायदा होगा। अंदर से वीडियो कैसी हो ये कोई नहीं जानता, लेकिन अगर बाहर से थंबनेल बेकार बना दिया गाइज कोई वीडियो में आना पसंद नहीं करता है। सो चलो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते वीडियो स्टार्ट करते हैं और आगे आपको दिखाता हूँ मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पे ले जाके कि आप एक एचडी एंड अट्रैक्टिव thumbnail कैसे बना सकते हैं। तो दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि इसी प्रकार की YouTube tips and trick video आपके लिए मैं लाता रहूं। अपने मोबाइल होम स्क्रीन पे आ चुका हूं। अब यहाँ पे आपको बताऊंगा कि आप एकदम full HD and attractive thumbnail कैसे बनाओगे। सो उसके लिए गाइज यहाँ पे मैं आप लोगों को और एप्लीकेशन सजेस्ट नहीं करूँगा, यहाँ पे मैं आपको करूँगा काइन मास्टर सजेस्ट। अब आप बोलोगे कि काइन मास्टर से थंबनेल कैसे बन सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूँ हर यूट्यूबर अगर कोई एच डी thumbnail बनाता है तो वो KineMaster and picture art से बनाता है। तो यहाँ पे आपको मैं अभी फ़िलहाल काइन मास्टर से बना के दिखाऊंगा, तो वीडियो को आपने ध्यान से देखना है। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पे मैं काइन मास्टर को ओपन कर लेता हूँ। काइन मास्टर को ओपन करने के बाद गाइज यहाँ पे प्लस के आइकन पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ से 16.09 इस वाले पे क्लिक कर देंगे। और यहाँ से दोस्तों अब आपको क्या करना है, यहाँ से आपने कोई भी बैकग्राउंड सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपने ऑलरेडी बैकग्राउंड डाउनलोड करके रखा है तो फिर आप यहाँ से क्या करेंगे, अपने डाउनलोड पे जाएंगे और यहाँ से गाइज आप उसे यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, सिलेक्ट करने के बाद आपने यहाँ पे आ जाना है और इस पर सही का निशान पे प्रेस कर देना है। उसके बाद गाइज अब यहाँ पे आपको क्या करना है, लेयर पे क्लिक करना है और मीडिया पे क्लिक करना है। मीडिया पे क्लिक करने के बाद आपने जो है अपनी कोई भी फ़ोटो या फिर आप जिससे बनाना चाहते हो वो यहाँ से आपने सिलेक्ट कर लेनी है। जैसे मैंने यहाँ पे ऑलरेडी फ़ोटो यहाँ पे सिलेक्ट करके रखी हुई है जिनका बैकग्राउंड जो है मैंने रिमूव किया हुआ है, तो आप भी रिमूव करके यहाँ पे रख लें उन्हें। ठीक है, उसके बाद आपने क्या करना है, उस फोटो को यहाँ से सिलेक्ट कर देना है। तो यहाँ से मैं इस फोटो को सिलेक्ट करूँगा गाइज। और इसकी एक खास बात है गाइज, यहाँ पे इसे कितना ही जूम करो आप, ये कभी भी जो है फोटो फटती नहीं है। ये सिर्फ काइन मास्टर से है गाइज, अदरवाइज एप्लीकेशन में आपने देखा होगा धुंधला आ जाता है। तो उसके बाद आपने क्या करना है, इसे यहाँ से सही कर देना है। उसके बाद गाइज फिर आपने लेयर पे क्लिक करना है और यहाँ पे टेक्स्ट लिख देना है।
H D thumbnail. उसके बाद आपने इसे यहाँ से ओके कर देना है गाइज, ठीक है। ओके करने के बाद अब आपने इसे इसे ऊपर ले आना है इस तरह से। ध्यान से देखना गाइज, आपको अच्छे से समझ में आएगा। और यहाँ से आप इसका कोई भी कलर सिलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे मैं अभी ग्रीन कर देता हूँ और उसके बाद यहाँ से आप इसे इस तरह से इसका आकार बदल सकते हैं। उसके बाद आपने थोड़ा सा जूम कर लेना है गाइज, ठीक है। और उसके बाद आपने नीचे जाना है यहाँ पे और आउटलाइन पे क्लिक कर देना है, साइड में ब्लैक हो जाएगा गाइज। अब ये रहा यहाँ पे एच डी थंबनेल आ चुका है। अब आपने क्या करना है गाइज, यहाँ पे फिर करना है टेक्स्ट पे क्लिक और यहाँ से गाइज आपने करना है फिर देख ले गाइज, आप इस तरह से किसी भी चीज़ पे यहाँ पे लिख सकते हैं, इससे आप इसे अच्छे से समझ जाएंगे। तो यहाँ पे करूँ मैं kaise banaye H D thumbnail kaise banaye. सो गाइज यहाँ पे अब मैं इसका कलर यहाँ पे जो है वाइट ही रहने देता हूँ एंड इसका यहाँ से आकार चेंज कर लेते हैं थोड़ा सा और आउटलाइन भी इसमें ब्लैक दे देते हैं और इसे यहाँ से जूम कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ से इसे जूम कर लिया। और सो गाइज अब आप बोलोगे इसे हम सेव कैसे करेंगे, ये तो वीडियो बन जाएगी। तो अब आपको क्या करना है गाइज, ये देख सकते हैं थंबनेल बन चुका है और बहुत ही अट्रैक्टिव दिख रहा है। इस तरह से आप किसी भी थंबनेल को बना सकते हैं। सो गाइज यहाँ पे बता दूं, ये कभी भी जो है यहाँ पे इसमें धुंधला बिल्कुल भी नहीं होता, बिल्कुल एच डी थंबनेल निकलता है। एक बार मैं यहाँ पे youtube का भी यहाँ पे आइकन रख लूँगा, ठीक है, स्टिकर से। तो यहाँ पे मैं गाइज youtube का जो है स्टिकर रखना चाहूँगा इधर पे, ठीक है। अब आपने इसको यहाँ से जो है इस फोटो को लेना कैसे है, उसके लिए आपको यहाँ पे देख सकते हैं आप, इसमें आपको यहाँ पे मैं देख सकते हैं, इस देख सकते हैं दोस्तों, इस पे क्लिक करना है, ठीक है। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे कैप्चर एंड सेव लिखा गया है, ठीक है। आप इसे कैप्चर एंड सेव कर लें और जैसे ही कैप्चर एंड सेव कर लेंगे तो गाइज अब यहाँ से आप इसे डिलीट कर दें, इसका कोई काम नहीं रह गया। अब आपको मैं इसे अपने मोबाइल फ़ोन की वहाँ पे गैलरी पे लेके दिखाऊंगा, ठीक है। फ़ोटोज पे जाना है गाइज अब आपने, और फ़ोटोज पे जाने के बाद दोस्तों हम यहाँ पे देखते हैं, ये रहा, देख सकते हैं गाइज, ये रहा एकदम एच डी थंबनेल बन चुका है। अब आप इसे कितना ही जूम कर लो यहाँ से, ठीक है। इसकी एक खास बात है, ये कभी भी धुंधला नहीं होता, देख सकते हैं गाइज आप। इस तरह से आप एच डी थंबनेल बना सकते हैं गाइज, और एच डी थंबनेल जो है पिक्चर आर्ट एंड काइनमास्टर से ही बनते हैं। सो गाइज यहाँ पे आप अच्छे से समझ गए होंगे। सो गाइज यहाँ पे आपको मैंने एक H D thumbnail and attractive thumbnail बना के दिखा दिया। इस तरह से गाइज काइनमास्टर या पिक्चर आर्ट की मदद से आप कभी भी एच डी थंबनेल बना सकते हैं।
अदरवाइज आप जो है कोई थंबनेल मेकर एप्लीकेशन इस तरह की यूज करेंगे तो इनसे कभी भी एच डी थंबनेल नहीं बन सकता। अगर आप बनाना चाहते हैं तो आपको कुछ वहाँ पे पैसे पे करने होते हैं, उसके बाद ही वहाँ पे आप एच डी थंबनेल बना सकते हो। और काइन मास्टर एंड पिक्चर आर्ट से आप बिल्कुल फ्री में थंबनेल बना सकते हो। सो गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना है, कमेंट करके बताना वीडियो कैसी लगी, और हाँ अपने भाई को इंस्टाग्राम पे भी जरूर फॉलो कर लेना है, क्योंकि वहां पे आप youtube से रिलेटिव मुझसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, वहां पे आपको मैं आंसर देते रहता हूँ। सो गाइज मिलते हैं अगली कोई youtube tips and trick video लेके। Thank you so much.